Hello everyone and welcome back to my channel. आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्या बेस्ट settings होनी चाहिए आपके Audio Interface की आपके FL Studio में। यहाँ पे और भी एक जो क्वेश्चन है मेरे को बहुत बार पूछा जाता है, मेरे को I think अभी एक दो दिन पहले इंस्टाग्राम पे डीएम भी आया था कि जब वो रिकॉर्ड कर रहे हैं अपना ट्रैक सो वो एक चैनल पे हो रहा है, लेफ्ट पे हो रहा है। कईयों के साथ प्रॉब्लम आती है कि वो सिर्फ राइट चैनल पे होता है, सो वो भी आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। सो सबसे पहले अगर आप FL Studio use कर रहे हो एंड अगर आपके पास कोई भी Audio Interface नहीं है तब क्या आपको करना चाहिए। सो यहाँ से मैं जाता हूँ options and audio settings. So जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है डिवाइस। इस पे अगर आप क्लिक करते हो सो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। एंड हम अभी बात कर रहे हैं कि आपके सिस्टम में आपके पास Audio Interface नहीं है, सो उस केस में क्या होगा, आपको शो होगा प्राइमरी साउंड ड्राइवर एंड यहाँ फिर हो सकता है रियलटेक डिजिटल आउटपुट एंड साथ में आपको एजियो ड्राइवर भी मिलेगा एंड FL Studio ASIO भी मिलेगा। सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपके पास एक Audio Interface नहीं है सो यहाँ पे आप यूज़ करो FL Studio ASIO driver को। एंड अभी आप देख सकते हो मेरा Audio Interface कनेक्टेड है, मैं Audio Interface यूज़ कर रहा हूँ, तब भी मैंने यहाँ पे FL Studio ASIO को सिलेक्ट किया है। So most of the cases में आप ये मानो चाहे आपके पास Audio Interface है या नहीं है, आपको जो है FL Studio ASIO driver यहाँ पे सिलेक्ट करना है because ये बेस्ट रहता है। एंड यहाँ पे उसके बाद आप देख सकते हो ऑप्शन है बफर लेंथ का, आपको करना है इस पर क्लिक। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो FL Studio ASIO। सो यहाँ पे बेसिकली अब आपको कॉन्फ़िगर करना है कि आपका आउटपुट एंड इनपुट क्या रहेगा। यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ Audio Interface, सो इस केस में आप देख सकते हो एनालॉग यहाँ पे शो हो रहा है one plus two Focusrite USB audio. इस पे अगर हम क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे है डिफ़ॉल्ट इनपुट। अगर आपके पास Audio Interface नहीं है सो उस केस में आपको यहाँ पे I think default input पे ही सिलेक्ट आप करोगे because दूसरा ऑप्शन आपके पास नहीं होगा। एंड उस केस में क्या होगा, जो आपके पीसी या फिर लैपटॉप में जो माइक वाला पोर्ट होता है वो इनपुट पोर्ट होगा एंड यहाँ से आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो। एंड अगर आप कोई भी और Audio Interface यूज़ कर रहे हो, कोई भी और Audio Interface, सो यहाँ से जाके आप अपना Audio Interface को सिलेक्ट करोगे इनपुट सिग्नल में। Then उसके बाद आउटपुट में आप देख सकते हो यहाँ पे अभी आ रहा है L G H D R four K. So basically ये क्या है, जो मेरा मॉनिटर है, मेरा ये मॉनिटर एल जी का, वो इसके थ्रू आउटपुट आ रहा है because अभी मैंने यहाँ पे पीछे, अ, हेडफोन प्लग इन किया हुआ था। बट यहाँ पे आपको सिलेक्ट अगेन करना है आपका Audio Interface. सो यहाँ से जाके आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास है रियल टेक। अगर आपके पास Audio Interface नहीं है सो यहाँ पे I think आपको रियल टेक ही शो होगा, सो आप वो सिलेक्ट कर सकते हो। एंड अगर आपके पास Audio Interface है सो यहाँ से जाके आप जो है अपना Audio Interface सिलेक्ट करोगे। आप देख सकते हो सेकंड है स्पीकर एंड ब्रैकेट में लिखा है यहाँ पे to Focusrite USB audio. So यहाँ से मैंने सिलेक्ट कर लिया इसे। अब इसका क्या मतलब हुआ, यहाँ पे इसका सिंपल सा मतलब ये है कि जो हमारा इनपुट है एंड आउटपुट है वो हमने यहाँ पे ये सिलेक्ट कर दिया है अपना Audio Interface. सो बहुत बार ऐसा होता है कि आप लोगों को Audio Interface का ड्राइवर नहीं मिलता है या फिर कुछ इश्यूज आते हैं। सो ड्राइवर तो आपको इंस्टॉल करना ही है अपने जो Audio Interface है उसका, लेकिन अगर आप FL Studio ASIO को सिलेक्ट करते हो सो ये काफ़ी ज़्यादा बेटर रहता है एंड ज़्यादा इसमें कॉम्प्लिकेशंस नहीं आती हैं। सो यहाँ पे अब यहाँ पे एक और ऑप्शन है बफर लेंथ का। सो बफर लेंथ एग्जैक्टली आपको कितनी रखनी चाहिए, सो देखो ये डिपेंड करता है आपके सिस्टम के ऊपर। यहाँ पे आप जितनी ज़्यादा रखोगे बफर लेंथ उतना आप जब रिकॉर्ड करोगे सो डिले आएगा वहाँ पे। एंड अगर आप इसको जितना कम रखोगे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं रखता हूँ 256, सो उतना जो डिले है जब आप रिकॉर्डिंग करते हो सो उतना डिले कम हो जाएगा। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आपका सिस्टम पावरफुल नहीं है सो यहाँ पे 256 पे ये आपका जो, अ, यहाँ पे बफर लेंथ है ये हैंडल नहीं कर पाएगा। सो ये आपको देखना पड़ेगा आपके सिस्टम के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पे अगर आपको बीच का एक नॉर्मल, अ, जो बफर लेंथ अगर मैं आपको बताऊं सो यहाँ पे 512 ये बेस्ट वर्क करता है। कभी-कभी क्या होता है अगर मैं 1024 पे सिलेक्ट करता हूँ सो यहाँ पे कई बार क्रैकलिंग की साउंड आती है। अभी लास्ट वीडियो में I think आपने देखा भी होगा वो क्रैकलिंग की साउंड आ रही थी, सो वो यही इशू था। सो यहाँ पे सिलेक्ट करो आप 512 एंड अगर आपको जब रिकॉर्डिंग करनी है, अपने वोकल रिकॉर्डिंग करनी है, सो मिनिमम जितने से जितना हो सकता है आप उसको सिलेक्ट करो। देन उसके बाद आप देखो कि क्या आपका सिस्टम जो है वो हैंडल कर पा रहा है। अगर हैंडल नहीं कर पा रहा है सो आप 256 से 384 पे आ सकते हो। देन अगर वो भी काम नहीं कर रहा है देन आप 512 पे आ सकते हो। ये आपके लिए परफेक्टली वर्क कर जाएगा। सो, अब यहाँ पे कर देते हैं इसको क्लोज। हमारी settings हो गई हैं। अगर मैं और भी आपको सेटिंग बताऊं कि अगर आपका सिस्टम ज़्यादा पावरफुल नहीं है सो आप यहाँ पे देख सकते हो मिक्स इन बफर स्विच, आप इसको एनेबल कर सकते हो। ट्रिपल बफर को आप यहाँ पे, अ, ऑन कर सकते हो। देन उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो यहाँ पे settings हैं वो कुछ इस टाइप से हैं, रीसैम्पलिंग क्वालिटी। सो यहाँ पे मैंने इसको हाईएस्ट रखा है, बट अगर आपका सिस्टम इतना पावरफुल नहीं है सो आप इसको थोड़ा सा लो रख सकते हो, अराउंड 32 पॉइंट रख सकते हो, या फिर अगर और भी सिस्टम स्लो है सो आप उसके अकॉर्डिंग अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग यहाँ पे चीज़ सिलेक्ट कर सकते हो। एंड अगर आपका सिस्टम काफ़ी, काफ़ी पावरफुल है सो यहाँ पे आप हाईएस्ट ही सिलेक्ट करना। सो यहाँ पे थोड़ी सी और settings है सीपीयू से रिलेटेड। सो यहाँ पे आप देख सकते हो multi threaded generator processing, इसको मैंने एनेबल किया हुआ है। स्मार्ट डिसेबल को मैंने एनेबल किया हुआ है। Multi threaded mixer processing, so इसको मैंने एनेबल किया हुआ है। सो, यहाँ पे ये settings आप अपने FL Studio में रख सकते हो जैसा कि मैंने आपको दिखाया। एंड आपको ध्यान में रखना है कि अगर आपका सिस्टम इतना पावरफुल नहीं है सो आपको रीसैम्पलिंग क्वालिटी जो है वो उसको लो कर देनी है एंड बफर लेंथ आप एडजस्ट करोगे अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग। एंड यहाँ पे मैंने सैम्पल रेट में आप देख सकते हो 44,100 हर्ट्ज यहाँ पे सिलेक्ट किया है। सो ये डिपेंड करता है आप पे 44,000 आप सिलेक्ट करना चाहते हो या फिर 48 आप रखना चाहते हो। मैं बेसिकली 44,000 पे ही रखता हूँ। सो, अब बात करते हैं कि जब आप अपने वोकल्स रिकॉर्ड करते हो सो आपकी साउंड कई बार लेफ्ट में या फिर कभी राइट चैनल में आती है, सिर्फ लेफ्ट या फिर सिर्फ राइट चैनल में आती है। सो, उस केस में क्या करना है, बहुत ही सिंपल है। Audio Interface की settings मैं आपको बता चुका हूँ। आपको ओपन करना है अपना मिक्सर चैनल, देन उसके बाद किसी भी फ्री मिक्सर ट्रैक पे जाना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे इंसर्ट टू पे जाता हूँ मैं। देन यहाँ से जाके आप देख सकते हो ऑडियो इनपुट सोर्स, यहाँ से मुझे सिलेक्ट करना है अपना Audio Interface या फिर अपना जो इनपुट चैनल है उसको। अब आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं। FL Studio ASIO, because ये हमने Audio Interface audio settings में चूज कर रखा है इसलिए यहाँ पे आ रहा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिखा है स्टीरियो इन वन इन टू। अगर आप इसको सिलेक्ट करते हो सो अभी जैसे कि ये माइक आप देख सकते हो यहाँ पे ये सिर्फ लेफ्ट चैनल में आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज ऊपर आप देखो, अगेन मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे लिखा है स्टीरियो। मैं एक पहले वीडियो बना चुका हूँ जहाँ पे मैंने आपको बताया है कि स्टीरियो एंड मोनो क्या होता है। अगर वीडियो चेकआउट नहीं करी है सो कार्ट में एंड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक, जाके चेक कर लेना। सो जैसा कि उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो आपके वोकल्स होते हैं वो आपको रिकॉर्ड करने होते हैं मोनो में, बिकॉज सिंगल माइक है सो मोनो हुआ। एंड अगर आप कुछ भी चीज़ रिकॉर्ड कर रहे हो अपने होम स्टूडियो में 99.99% वो मोनो होती है। सो यहाँ पे आपको स्टीरियो सिलेक्ट नहीं करना है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है जो चैनल है वो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो again FL Studio ASIO and आगे लिखा है मोनो। सो यहाँ पे अब यहाँ पे दो इनपुट है मेरे जो Audio Interface है, channel one and channel two, input one input two. So मेरा जो माइक कनेक्ट है वो इनपुट वन पे है। सो यहाँ से मैं सिलेक्ट करूंगा इनपुट वन। सो जैसा कि आप देख सकते हो अब जो आवाज़ है, जो साउंड है वो दोनों चैनल में आ रही है, लेफ्ट एंड राइट दोनों में। सो, इस तरीके से आप जो अपने ऑडियो है उसको रिकॉर्ड कर सकते हो परफेक्टली। ये लेफ्ट और राइट चैनल वाला बहुत बार इशू आ जाता है। सो, मैंने सोचा क्यों ना इसके लिए भी एक वीडियो बना दी जाए, बिकॉज यहाँ पे ये भी कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, लिंक्ड है आपके स्टीरियो मोनो से। सो एंड अगर आपका जो माइक है वो कनेक्टेड है चैनल टू पे या फिर इंसर्ट टू पे, सो यहाँ से जाके आप टू सिलेक्ट करोगे। अभी मेरा जो माइक है वो वन पे सिलेक्टेड है, सो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है बिकॉज वो अभी ब्लैंक है, वो अभी खाली है, वो अभी कोई भी उसमें माइक नहीं है। एंड अगर मैं अगेन वन करता हूँ सो आप देख सकते हो यहाँ पे सिग्नल आ चुका है। सो गाइस जैसा कि आपने देखा कितना सिंपल था, सो आप भी कर सकते हो अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है।
नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अगर आपके कोई स्टीरियो में वोकल्स रिकॉर्ड हो गए हैं सो आप उसको मोनो कैसे बनाओगे, या फिर अगर मोनो वोकल्स हैं सो उसको स्टीरियो कैसे बनाओगे। सो ये जो थोड़ी सी वीडियो है आई थिंक ये दो टॉपिक्स हो जाएगा। सो इसको भी मैं आने वाली वीडियोस में क्लियर करूंगा, बिकॉज स्टीरियो से मोनो बनाना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, बट मोनो से स्टीरियो बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। बट आने वाले वीडियोज़ में आपको ये जो डिफिकल्टी है वो भी बहुत ईजी लगेगी जब मैं आपको समझाऊंगा। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, एंड मैं मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।